Welcome students, तो कैसे हैं आप? I hope सभी अच्छे होंगे। तो आज हम आपको कराएंगे class twelve chapter five continuity and differentiability exercise 5.5 के question_number9 और question10 दोनों ही इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी ईजी हैं भाई, ठीक है। तो question_number9 देखो क्या बोला है, x की पावर है साइन एक्स प्लस में साइन एक्स की पावर है कोस एक्स। तो मैंने आपको बताया था फंक्शन की पावर फंक्शन, फंक्शन की पावर फंक्शन और बीच में साइन प्लस माइनस का हो तो उस केस में हम इन दोनों को अलग अलग लेट करके और अलग अलग डिफ्रेंशिएशन करते हैं भाई। तो सबसे पहले इसको हम y के इक्वल लेट करेंगे इस पूरे को, तो x की पावर साइन एक्स प्लस में साइन एक्स की पावर है कोस एक्स, इसको u late कर लो, इसको v late कर लो, तो y बराबर है u plus में v। अब कर दो differentiate both side with respect to x। तो यहाँ से देखो y का हो जाएगा dy अपॉन में dx और u का हो जाएगा du अपॉन में dx और v का हो जाएगा dv अपॉन में dx। इसको मान लो इक्वेशन नंबर 1 भाई। अब देखो हमें dy अपॉन में dx निकालना होता है तो du अपॉन में dx भी चाहिए और dv अपॉन में dx भी चाहिए। तो सबसे पहले निकालते हैं du अपॉन में dx। तो u है आपके पास x की पावर साइन x। तो इस केस में हम क्या करेंगे, log लेंगे बोथ साइड क्योंकि फंक्शन के ऊपर फंक्शन है, ठीक है। तो यहाँ से हम लिखेंगे taking log on both side, तो बोथ साइड log लेते हैं, log u इक्वल्स टू में log और x की पावर है साइन x। तो देखो आपने फॉर्मूला पढ़ा था log m की पावर n क्या हो जाता है, n आ गया जाता है और log m। तो यहाँ से कंपेयर करो, ये हो गया log, ये हो गया m, इसकी पावर n, तो n आगे आ जाएगा और log x पीछे रह जाएगा भाई, ठीक है। तो n आगे यानी कि साइन x आगे और log x, ठीक है, इंटू में है log u इक्वल्स टू में चल रहा है। अब हम क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे बोथ साइड। तो यहाँ पे लिखेंगे differentiate both side, log u का हो जाएगा वन बाई you और u का हो जाएगा d u by d x, क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू x कर रहे हैं। अब देखो यहाँ पर u डॉट we rule लगा दो, u डॉट we rule क्या होता है, u as it is, sine x as it is और डिफ्रेंशिएशन इनटू में v का, तो v है हमारे पास log x, तो वन बाई एक्स होता है log x का डिफ्रेंशिएशन, बीच में साइन प्लस का, अब की बार v एज इट इज़ यानी कि log x as it is और साइन x का डिफ्रेंशिएशन cos x वही इनटू में। क्लियर है, बिल्कुल क्लियर होगा। अब देखो हमें क्या चाहिए, डी यू अपॉन में डी एक्स, तो डी यू अपॉन में डी एक्स इक्वल्स टू में देखो ये u इस साइड आके मल्टीप्लाई में, तो u इस साइड आ गया मल्टीप्लाई में sine x by x plus में है आपके पास log x इंटू में cos x वही। क्लियर है यहाँ तक, बिल्कुल क्लियर है। अब u की वैल्यू आप यहाँ पे रख दो, आपके पास डी यू अपॉन में डी एक्स आ जाएगा। तो डी यू अपॉन में डी एक्स, स्टार्टिंग में ही हमने u को लेट किया था x की पावर साइन एक्स, तो x की पावर साइन एक्स और इंटू में ये वाला एज इट इज भाई।
यहाँ से आपके पास ये क्या आ गया, डी यू अपॉन में डी एक्स। अब हमें क्या चाहिए, डी वी अपॉन में डी एक्स, फिर दोनों को हम यहाँ पर रख देंगे उठाकर, हमारे पास डी वाई अपॉन में डी एक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो देखो अब निकालते हैं डी वी अपॉन में डी एक्स। तो वी है आपके पास स्टार्टिंग में ही लेट किया था आपने साइन एक्स की पावर कोस एक्स, ठीक है। इसमें भी हम टेकिंग लॉग बोथ साइड, तो taking log on both side, यहाँ से लॉग we और ये हो जाएगा लॉग साइन एक्स की पावर कोस एक्स। फिर से वही फॉर्मूला लॉग एम की power n, n log m हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से कोस एक्स आगे आ जाएगा, तो कोस एक्स और लॉग साइन एक्स वही। अब फिर से वही यू डॉट वी रूल लगेगा, डिफ्रेंशिएट बोथ साइड, तो यू डॉट वी रूल लगा दो, लॉग we का हमारे पास क्या हो जाएगा वन बाई वी और वी का डी वी अपॉन में डी एक्स। तो cos x as it is, u dot v rule लगा रहे हैं, यू एज इट इज, और यहाँ पे वी है लॉग साइन एक्स, तो इसका हमारे पास डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, एक बार साइन एक्स को एक्स मान लो, लॉग एक्स का हो जाएगा वन बाई एक्स, एक्स माना है हमने साइन एक्स, फिर साइन एक्स का करो जो कि होता है कोस एक्स भाई। अब की बार we as it is यानी कि log sine x as it is, और यहाँ पे इंटू में डिफ्रेंशिएशन कोस एक्स का जो कि होता है माइनस का साइन एक्स। यहाँ तक क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। अब देखो कोस एक्स अपॉन में साइन एक्स क्या हो जाएगा, कोट एक्स और इंटू में है कोस एक्स, तो कोस एक्स इंटू में कोट एक्स, यहाँ से माइनस आगे माइनस साइन एक्स और लॉग साइन एक्स, ठीक है, इक्वल्स टू में आपके पास क्या है वन बाई वी और इंटू में डी वी अपॉन में डी एक्स। अब वी साइड डिवाइड में है, उस साइड जाके मल्टीप्लाई में हो जाएगा, तो हम यहाँ पे वी को ले आते हैं और डी वी अपॉन में डी एक्स की वैल्यू निकाल लेते हैं वही। तो यहाँ से वी है आपके पास स्टार्टिंग में ही हमने लेट किया था साइन एक्स की पावर कोस एक्स, ठीक है, साइन एक्स की पावर कोस एक्स रख दो वी की जगह पर, तो साइन एक्स की पावर कोस एक्स और ये इंटू में ये पूरी टर्म कोस एक्स इंटू में है ना कोट एक्स, तो इंटू में कोट एक्स माइनस का साइन एक्स और लॉग साइन एक्स वही, ठीक है, क्लियर हो गया। दोनों चीज़ें हमारे पास आ चुकी, डी वी अपॉन में डी एक्स भी आ गया और हमने अभी ऊपर निकाला था डी यू अपॉन में डी एक्स। तो दोनों चीज़ों को हमने कहाँ पर रखना है, फर्स्ट इक्वेशन में। तो फर्स्ट इक्वेशन में रखते हैं, देखिए तो यहाँ पर देखो भाई, यहाँ पे हमने रख दिया डी यू अपॉन में डी एक्स जो कि आपके पास ये था, प्लस में डी वी अपॉन में डी एक्स जो कि हमने अभी निकाला था, ये आपके पास फाइनल आंसर, ठीक है, बिल्कुल ईजी था ना। तो अब देखिए question_number 10। तो question_number 10 देखो भाई क्या बोला है, x की power x cos x plus में x square plus one upon में एक्स स्क्वायर माइनस वन। तो फिर से वही स्टेप, इसको यू मानेंगे और इसको वी मानेंगे, क्लियर। डिफ्रेंशिएट करेंगे both side with respect to x, differentiate both side with respect to x.
तो यहाँ से y का हो जाएगा डी वाई अपॉन में डी एक्स और u का हो जाएगा डी यू अपॉन में डी एक्स और v का हो जाएगा डी वी अपॉन में d x. Equation number first. देखो भाई ये जो केस है वो u upon we से सोल्व होएगा, कभी इसमें भी लॉग लेके बैठ जाओ, ठीक है। ये u upon we से सोल्व होएगा, इसमें आपने लॉग लेना पड़ेगा क्योंकि फंक्शन की पावर फंक्शन हो गया भाई, ठीक। तो सबसे पहले u को सोल्व करते हैं। U है आपके पास x की पावर x cos x, यहाँ पर तीन फंक्शन बनेंगे, u v w rule लगेगा। तो देखो taking log on both side, ये लाइन लिखेंगे, यहाँ से log u और यहाँ पर log x की पावर x cos x। तो आपको पता है log m की पावर n हो तो n आगे आ जाता है और log m पीछे रह जाता है। यहाँ से x cos x आगे आ जाएगा और log x पीछे रह जाएगा। एक ये फंक्शन, एक ये फंक्शन, एक ये फंक्शन, u v w, ठीक है। प्रोडक्ट रूल ही लगेगा u v w वाला। यहाँ से है आपके पास log u, differentiate both side with respect to x। तो देखो भाई log u का हो जाएगा वन बाई you और u का हो जाएगा डी यू अपॉन में डी एक्स। देखो यू वी डब्ल्यू रूल में क्या होता है, एक बार दो फंक्शन को एज इट इज रखो, तीसरे का कर दो, प्लस में फिर से दो फंक्शन को एज इट इज रखो, फिर तीसरे का कर दो, फिर से प्लस में दो फंक्शन को एज इट इज रखो, तीसरे का कर दो। तो सबसे पहले लेते हैं हम ये वाले दो फंक्शन एज इट इज, तो x और cos x as it is रख लिए और log x का डिफरेंशिएशन कर दिया वन बाई एक्स, प्लस का साइन बीच में। अब की बार ले लो cos x और log x को as it is, cos x और log x as it is ले लिए और x का डिफरेंशिएशन कर दिया जो कि होता है वन इंटू में, ठीक है। अब की बार x और log x as it is ले लो, x और log x as it is और cos x का डिफरेंशिएशन कर दो जो कि होता है माइनस का साइन x। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। इस x से ये x कैंसिल, तो डी यू अपॉन में डी एक्स, यू उस साइड जाके मल्टीप्लाई में you into में, देखो भाई यहाँ पर है cos x, यहाँ पर भी है cos x, तो कॉमन ले दूँ cos x, cos x इन दोनों में से कॉमन ले दिया, यहाँ पर बच गया वन और यहाँ पर बच गया प्लस का log x, ठीक है। ये स्टेप क्लियर हो गया, cos x कॉमन लिया है इन दोनों में से। अब यहाँ पर है आपके पास प्लस में या फिर यहाँ पे माइनस लगा लो आप, माइनस का ये साइन एक्स आगे, ठीक है, और x log x into में वही, क्लियर है। अब देखो u की वैल्यू रख दो बस, u की वैल्यू है x की पावर x cos x, तो यहाँ से डी यू अपॉन में डी एक्स क्या जाएगा x की पावर x cos x और इंटू में cos x one plus log x minus का साइन एक्स इंटू में x log x। ये आपके पास क्या आ गया, डी यू अपॉन में डी एक्स आ गया वही। अब निकालते हैं डी वी अपॉन में डी एक्स, तो v है आपके पास एक्स स्क्वेयर प्लस वन और x square minus one upon में है, तो u अपॉन we rule लगेगा, डी वी अपॉन में डी एक्स डायरेक्ट डिफ्रेंशिएट करते हैं। आपको पता है u अपॉन we rule क्या होता है, नीचे होता है वी का स्क्वेयर, ऊपर v as it is और डिफ्रेंशिएशन ऑफ u minus का साइन बीच में u as it is और डिफ्रेंशिएशन ऑफ v वही, तो वही रूल लग रहा है यहाँ पर। देखो नीचे v का square x square minus one का होल स्क्वेयर V आपके पास ये चीज़ है, ऊपर v as it is, x square minus one as it is, into में डिफ्रेंशिएशन करेंगे u का, तो u है आपके पास एक्स स्क्वायर प्लस में वन, एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा पावर आगे टू एक्स और वन का हो जाएगा हमारे पास जीरो, लिखो या ना लिखो, बीच में साइन माइनस का। अब की बार u as it is, x square plus one as it is, और यहाँ पर डिफ्रेंशिएशन किस चीज़ का होगा एक्स स्क्वायर माइनस वन का, तो एक्स स्क्वायर माइनस वन का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा टू एक्स और वन का हो जाएगा जीरो, लिखो या ना लिखो, तो एक्स स्क्वायर का लिख देंगे यहाँ पर टू एक्स भाई। ठीक है, क्लियर हो गया, बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। तो यहाँ से देखो टू एक्स की इस दोनों के साथ मल्टीप्लाई कर दो और इस टू एक्स की इन दोनों के साथ मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आपके पास क्या जाएगा डी वी अपॉन में डी एक्स, यहाँ से टू एक्स क्यूब, ठीक है, एक्स के साथ करेंगे तो टू एक्स क्यूब और माइनस का टू एक्स, ठीक है, वन के साथ करेंगे तो टू एक्स। यहाँ पे साइन किस चीज़ का माइनस का, बाद में देखेंगे, पहले इस टू एक्स की मल्टीप्लाई करो इसके साथ, टू एक्स क्यूब और यहाँ पर प्लस का टू एक्स। अब ये जो साइन है ये अंदर के साइन चेंज कर देगा, नीचे है आपके पास एक्स स्क्वायर माइनस वन और इस पूरे का whole square, d v upon में डी एक्स देखो क्या आएगा। देखो भाई यहाँ पर ये माइनस का टू एक्स है, ये भी माइनस का टू एक्स हो जाएगा क्योंकि बाहर साइन किस चीज़ का माइनस का है, तो टू एक्स क्यूब माइनस का टू एक्स, ये माइनस का टू एक्स क्यूब माइनस का टू एक्स क्यूब और यहाँ पर ये माइनस का टू एक्स भाई। देखो प्लस का टू एक्स क्यूब माइनस का टू एक्स क्यूब कैंसिल, नीचे है आपके पास एक्स स्क्वायर माइनस का वन और इस पूरे का होल स्क्वायर, क्या जाएगा माइनस का फोर एक्स और अपॉन में एक्स स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर, ये आ गया आपके पास डी वी अपॉन में डी एक्स। ठीक है, क्लियर है, दोनों चीज़ें हमारे पास आ चुकी, डी यू अपॉन में डी एक्स ऊपर निकाला और डी वी अपॉन में डी एक्स यहाँ पे नीचे निकाल दिया, तो इन दोनों को हम कहाँ पर रख देंगे इक्वेशन नंबर फर्स्ट में, तो यहाँ पर रखते हैं। तो देखो भाई दोनों चीज़ें यहाँ पर उठा के रख दी, डी यू अपॉन में डी एक्स आया था आपके पास ये, और यहाँ पे बीच में साइन होता है प्लस का, लेकिन आपके पास डी वी अपॉन में डी एक्स आया था माइनस का four x upon x square minus one इस पूरे का होल स्क्वायर, उसकी वजह से माइनस साइन आ गया। ठीक है, ये आपके पास आंसर हो गया वही question_number_10 का। तो I hope आपको अच्छे समझ में आ गए होंगे दोनों के दोनों क्वेश्चन। आप बस चैनल को सब्सक्राइब करें, मैं ऐसे ही आपको अच्छे अच्छे कंटेंट के साथ अच्छी वीडियो देता रहूँगा। Okay, thank you.